lockdown ने हम सबको बहुत कुछ सिखाया है, स्पेशली जो लोग रोटी नहीं बनाते थे उन्होंने रोटी बनानी भी सीख ली, क्योंकि कई सारे लोग घर से बाहर थे तो उन्हें रोटी बनाना पड़ी। तो ऐसे में रोटी तो बनाना आ गई पर माँ जैसी रोटी नहीं बन पाई। वो क्यों नहीं बन पाती, roti soft क्यों नहीं होती है या फिर फूलती क्यों नहीं है, तो सारे सीक्रेट छुपे होते हैं हमारे आटे में। तो अगर आपने एक बार आटा सही से गूंथ लिया तो आपकी रोटियां भी सॉफ्ट बनेंगी और सारी रोटियां फूलेंगी। तो आटा गूंदने के लिए हमें क्या टिप्स फॉलो करना चाहिए, छोटी-छोटी सी बातें होती हैं जिसका हमें ध्यान रखना होता है और वो चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आपकी रोटियां फूलेंगी भी और बहुत सॉफ्ट बनेंगी। घंटों बाद भी आप उनको आ, मतलब एकदम सॉफ्ट मिलेंगी और आप उनको खा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा ले लिया है और उसके नीचे एक तो परात के नीचे एक किचन टॉवल या फिर कोई मोटा कपड़ा बिछा देंगे ताकि दो ये फिसले ना परात हमारी और आटा गूंदने में आसानी रहे। तो अब थोड़ा-थोड़ा पा, पानी डाल करके आटा गूंधेंगे, एकदम से पानी नहीं डालना होता है। और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात है वो ध्यान रखने की ये होती है कि अगर हम समर्स में आटा गूंद रहे हैं तो नॉर्मल पानी लेंगे, नॉर्मल टेम्परेचर का, यानी कि आप फ़िल्टर का पानी या घड़े का पानी कुछ भी ले सकते हैं। और अगर जाड़ों में आटा गूंद रहे हैं तो आप थोड़ा सा गुनगुना पानी लें, तो इससे आटा बहुत अच्छा गूंदता है, रोटियाँ सॉफ्ट रहती हैं और मतलब खिंचता नहीं है आटा, बिल्कुल रबर की तरह नहीं हो जाता है। नहीं तो फिर जाड़ों में क्या होता है, पानी अगर बहुत ठंडा होता है तो फिर आटा बिल्कुल ऐंठ जाता है। तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हम आटे को समेटेंगे और जितना भी हाथ में आए उस हिसाब से इसको ऐसे बांधेंगे और इसी तरह से हमें इसको बाकी सारे आटे को भी समेट लेना है। तो एक बार अगर आपका आटा अच्छा गूंद गया तो फिर रोटियां बनाने की समझ लीजिए आधी बैटल ख़त्म हो जाती है और रोटियां बेलने में भी बड़ी आसानी होती है और सेकने में भी आसानी हो जाती है। हर तरह से बहुत ही मैनेजेबल टास्क हो जाता है ये। ऐसे तो दिखता है बहुत आसान कम, पर वाकई रोटी बनाना आसान नहीं होता है। जिनके लिए जो पहले बना रहे हैं, अभी शुरुआत की है जिन्होंने, उनके लिए ज़रूर ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, पर कोई रॉकेट साइंस नहीं है, थोड़ी सी प्रैक्टिस से आ जाता है। तो ये देखिए मैंने इस तरह से आटे को समेट लिया है और अब हम इसको करेंगे मेन चीज़, इसकी करेंगे गुधाई। तो इसको अच्छी तरह से आपको ऐसे पंच करना है। समझ लीजिए कि आप कोई मतलब it's a good exercise also, बहुत अच्छी वर्कआउट होता है। डॉक्टर्स भी आपको सजेस्ट करते हैं जब हाथों में कोई प्रॉब्लम आ जाती है हैंड्स मूवमेंट के लिए, तो वो कहते हैं कि आप आटा गूंधिए। सब तो आप देख रहे हैं कि जितना पानी लिया था उसमें सब थोड़ा सा बचा है और इसी तरह से थोड़ा सा पानी और डाल के ये बचे हुए आटे को भी मैं समेट लेती हूँ और गुंधाई हम जारी रखेंगे। तो पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा आपको गूंदने में, अगर आप बिल्कुल अच्छी इंटेंसिटी के साथ इसको गूंदते हैं। और बढ़िया आपका आटा बिल्कुल चिकना और बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। मतलब इसमें ना हमने कोई तेल डाला है, देखा आपने, ना मैंने इसमें नमक डाला है, कोई ज़रूरत नहीं होती रोटी में, रोटी के आटे में सिर्फ पानी और आटे के साथ ही बहुत अच्छा आटा तैयार हो जाता है। फिर भी अगर आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं नमक थोड़ा सा और तेल, पर बिलीव मी कोई ज़रूरत नहीं होती है रोटी के आटे में ये सब चीज़ें डालने की। हाँ, पूरी पराठे में ज़रूर अच्छा लगता है नमक और थोड़ा सा ऑयल, पर इस तरह से आप गूंथते रहिए और एक बार ज़रूर इस तरह से गुंधाई करके देखिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपका आटा कैसे गूंथा। तो बस अभी गुंधाई जारी है, थोड़े से पंच और लगाएंगे हम, ये सोचकर कि अपने फैट को भी हम रिड्यूस कर रहे हैं। हाई इंटेंसिटी के साथ बढ़िया सा आप करते रहिए वर्कआउट। और ये देखिए अब आटा चिकना शुरू हो गया, थोड़ा सा पानी बचा है तो थोड़ा सा और डाल के मैं ये साइड से सब साफ़ कर लेती हूँ इसको। और बस और बढ़िया सा दो चार मिनट और इसको गूंद लेते हैं अच्छी तरह से, ताकि बिल्कुल चिकना और बढ़िया सा आटा हमारा तैयार हो जाए। इसी तरह से आपको भी गूंदना है। आ, बहुत सारे शॉर्टकट्स होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, अगर आपको नहीं गूंदना पसंद तो मैं वो भी बता दूँगी, पर एक बार इस तरह से ज़रूर बना के देखिएगा, क्योंकि आटा एक बार बढ़िया गूंद गया तो रोटियां अच्छी बनाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट फूली फूली रोटियां आएंगी और सभी रोटियां एकदम सॉफ्ट होंगी कि आप उनको घंटों बाद तक, मतलब अगर आपने सुबह बनाई है तो शाम को भी आप आराम से खा सकते हैं। तो ये देखिए आटा अब चिकना दिखने लगा है, देख रहे हैं आप स्टार्टिंग में कैसा था अब कैसा दिख रहा है। और सब साइड से ये सब कुछ छूट चुका है और बिल्कुल परात भी साफ़ हो जाती है जब आटा बिल्कुल बढ़िया गुंज जाता है। तो हल्का सा पानी लगा के और साइड से साफ़ कर लें और बस और एक दो बार थोड़ा सा गूंद लें। तो बढ़िया आटा तैयार। और अब यहाँ पे अगर आप आटा गूंद के फ्रिज में रखते हैं तो उसके लिए भी दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना होता है, जैसे कि थोड़ा सा उसमें ऑयल लगा के रख दें और एक डिब्बे में पैक करके रखें, ढक्कन वाले डिब्बे में, ताकि उसमें पपड़ी ना पड़े। और फ्रिज में रखने के बाद जब आप दोबारा रोटी बनाएं तो रोट आटे को थोड़ी देर के लिए, करीब आधा घंटे के लिए ज़रूर नॉर्मल टेम्परेचर आने के लिए रख दें। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो माइक्रोवेव कर दें उसको जस्ट फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए। ये गर्मियों के लिए है, गर्मियों में अगर आप बाहर निकाल रहे हैं तो फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए उसको रखें माइक्रोवेव में, और अगर जाड़े हैं तो थर्टी सेकेंड्स का टाइम लगता है। कवर के साथ ही रख दें उसी बॉक्स में जिसमें आपने रखा है, तो एकदम बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर में आटा आ जाता है और रोटी बनाने में फिर आसानी हो जाती। नहीं तो क्या होता है, फ्रिज में अगर रखा होता है तो वो बहुत टाइट हो जाता है और उस टाइम पे उससे रोटियां सही नहीं बनती और फिर मोटी और या फिर अच्छी रोटियां नहीं बेल पाती हैं, बेलने में काफ़ी दिक्कत आती है। तो बस अब हमारा आटा फाइनल स्टेज पे पहुंच गया है, बिल्कुल दिख रहा है आपको, बिल्कुल चिकना हो चुका है अच्छी गुंधाई के साथ।
तो अगर आपने आटा अच्छा गूंद लिया है तो फिर इसको रखने की भी ज़रूरत नहीं होती, रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप इमीडिएटली रोटी बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल आटा चिकना हो गया है, बिल्कुल तैयार है। आप चाहें तो अभी के अभी इसमें रोटी बना लेंगे और बहुत सॉफ्ट बनेगी। फिर भी अगर आप रखना चाहते हैं तो हल्का सा तेल लगा के इसको रख दें और 10 मिनट बाद रोटी बना लें। और अगर फ्रिज में रखना है तो भी हल्का सा तेल लगा के उसको डिब्बे में टाइट बंद करके ढक्कन वाले डिब्बे में रखें ताकि उसमें पपड़ी ना पड़े। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा तेल लगा दिया है और उसके बाद बिल्कुल ज़रा सा दो बूंद, इससे ज़्यादा नहीं, और बस ये थोड़ा सा और चिकना हो जाएगा। और इसको एक दो एक दो बार और ऐसे हिला, ऐसे घुमा देते हैं ताकि सब तरफ इसके तेल लग जाए। और बस ये हमारा आटा तैयार है। ये देखिए एकदम चिकना, बिल्कुल सॉफ्ट आटा जिससे आप रोटी बना सकते हैं अभी के अभी, और बिल्कुल हर रोटी फूलेगी, एक भी रोटी ऐसी नहीं है जो ना फूले। तो बस अब इसी तरह से आटा गूंदिए और रोटियां फुलाइए और बढ़िया सॉफ्ट रोटी बनाइए। और मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching Samad's Kitchen. Take care.